एक चींटी की कहानी दिया, अगर मैं यह नहीं करूंगी तो मेरा बटुआ गंदा हो जाएगा और यह मेरे लिए अधिक भारी हो जाएगा। इस कहानी से हमें यह सिखाई जाती है कि हमें छोटी छोटी चीज़ों को भी महत्व देना चाहिए और सब कुछ साफ सफाई रखना चाहिए। हर छोटा काम भी आपके लक्ष्य तक आपको पहुंचा सकता है। चींटी समूह की एकमात्र जीव होती है जिसके करीब दस हजार प्रजातियां हैं। चींटी का शरीर सबसे मजबूत सिरा होता है और ये चींटी एक समृद्धिशाली सामाजिक जीव भी है। यह एक साथी समूह के साथ रहने की प्रवृत्ति रखती है और इसकी कार्रवाई भी समृद्धिशाली और संगठित होती है। चींटी समूह की सदस्यता के लिए पुरुषों और मादाओं के बीच कोई भेद नहीं होता है। वे सामूहिक रूप से काम करते हैं, खाने की वस्तुएं साझा करते हैं और अपनी गंदगी को भी एकत्रित करते हैं। चींटी का श्रमिक योगदान भी अद्वितीय है। ये छोटी सी कीट हर दिन अपने अनुकरणीय श्रम से अद्वितीय सामरिकता का प्रदर्शन करती है। चींटी बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स को भी पूरा करने में सक्षम होती है, जहां श्रमिकों की बहुत बड़ी संख्या की आवश्यकता होती है। चींटी जीवन में दृढ़ता, धैर्य और संगठनशीलता की मिसाल है। वह सदैव परिश्रम करती है और हार नहीं मानती। चींटी की कठिनाइयों से निपटने की क्षमता भी उसके आंतरिक मजबूती और संगठन को दर्शाती है। चींटियों का आदर्श जीने की सामरिकता, साझेदारी और समृद्धि होता है। ये कीट अपने समुदाय के लिए निरंतर खाना ढूंढती हैं और उसे साझा करने में निर्णायक भूमिका निभाती हैं। यह उनके सामूहिकता की मिसाल है जो हमें एकजुट होने, सहयोग करने और अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए एक साथ काम करने की प्रेरणा देती है। चींटी की दृढ़ता और परिश्रम की मिसाल से हमें यह सिखाती है कि कोई भी कार्य संघर्ष के बिना संभव नहीं है। जितना भी कठिन काम हो, उसे संघर्ष करके पूरा करना ही सफलता का रास्ता है। चींटी की निरंतरता और धैर्य से हमें यह सिखाती है कि हमें हार नहीं माननी चाहिए और समस्याओं के सामने टिके रहना चाहिए। जब हम परिश्रम से काम करते हैं और अड़चनों का सामना करते हैं तो हम सफलता की ओर बढ़ते हैं। इसके अलावा चींटी का छोटा आकार भी हमें सिखाता है कि हमारी महत्वपूर्णता किसी भी सामाजिक प्रणाली में आपातकाल में नहीं निर्धारित होती है। चींटियों का आकार छोटा होने के बावजूद उनकी मेहनत, संगठनशीलता और तनावशाली जीवनशैली हमें ये सिखाती है कि हमारे कार्यों की महत्वपूर्णता हमारे आकार से अधिक होती है। हमें चींटियों की यह गुणवत्ता अपने जीवन में अपनानी चाहिए और स्वयं को हमेशा मेहनती, आग्रहवान और संगठित रखना चाहिए। चींटियों के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हिंदी में शामिल हैं। चींटियां संगठित जीवन व्यतीत करती हैं और सामूहिकता की मिसाल प्रदान करती हैं। चींटियां अपने समुदाय के साथ खाना बांटती हैं और सहयोग करती हैं। चींटियां दृढ़ता और परिश्रम की मिसाल हैं। वे अपने काम में निरंतरता बनाए रखती हैं। चींटियों की समृद्धिशाली और संगठनशीलता उनके समुदाय के लिए आदर्श है। चींटियों की ताकत उनके छोटे आकार में नहीं, बल्कि उनकी एकता और सहयोगशीलता में होती है। चींटियों के श्रमिक योगदान का महत्व प्रमुख रूप से भोजन की वस्तुओं के संग्रहण और परिवहन में होता है। वे खाद्य स्रोतों की खोज करती हैं, उसे अपने आंतरिक भंडार में संग्रहित करती हैं और समुदाय के सभी सदस्यों के बीच बांटती हैं। इस प्रकार चींटियां समृद्धि के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होती हैं और समूह के अच्छे चलने में मदद करती हैं।
चींटियां संगठित और अनुशासित होती हैं। वे अपने आंतरिक भंडार को स्वच्छ और सुरक्षित रखती हैं और उसे सामूहिक तौर पर प्रबंधित करती हैं। इसके लिए उन्होंने अपने आसपास की जगहों को अलग-अलग कार्यों के लिए विभाजित कर रखा होता है और उन्हें व्यापकता से उपयोग करती हैं। चींटियों का दृढ़ समर्पण और परिश्रम कार्यशैली को हमें प्रेरित करता है। वे बिना थके हार नहीं मानती और सदैव मेहनत करके अपने लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए प्रयासरत रहती हैं। इससे हमें ये सीख मिलता है। दिलचस्प कहानी और जानवरों से जुड़े तथ्यों के लिए कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।